जमशेतपूर पुलिस ने बीते पांस दिसंबर को जुगसलाई थानाश्यत्र अंतरगत कमसा स्टील कार्याले के मुन्शी से हतियार का भै दिखा कर गरीब 10 लाक रुपे लूट कांड मामले का खुलासा किया है पुलिस ने लूट में शामिल तीन अपरादियों को गिरफतार कर नयाए खिरासत में भेज दिया है गिरफत में आये अभियुक्त राकेश बहादूर के पास से पुलिस ने 48,300 रुपे और एक मुबाइल अभिशेक कुमार के पास से 29,950 रुपे और एक मुबाइल और प्रेदपाल सिंग के पास से लूटी गई राशी से खरीदी गई स्कुटी और एक मुबाइल बरामत किया है जटना प्रतिवेजिक हुई थी काम सा स्टील एक फर्म है उसके कारियाले में दो खतियारबंद लोग भुसे उन्हाने वहाँ पर उपस्ति लेक्स की जिनका नाब बज्ञानी उनके साथ मार्केट की उनको पिष्टल और चाकू का बहर दिखाया और उनके यहां से 9.83 लैक्स रुपीज की लूट की लूट करने के बाद जब ख़बर आपको बता चली तो सीरेस्पी सहीद सभी लोग है और सीरेस्पी सर ने वहाँ पूरा देखा और पूरी टीम में मौका मौई ना दिया उसके बाद विभिन टीम्स ने अलग-अलग एंगल्स पर काम किया और जमशेदपूर पुलिस के द्वारा त्वरित कारवाई करते हुए इसमें गिरों सामिन ने उसको चापारी के क्रम है राकेस बाहदूर नाम का एक क्रिमिनल है जो पहले भी तीन बार जेल जा चुका है वो पकड़ा गया उसके द्वारा इसकी कारी योजना के बारे में बताया गया उसके पास है एक स्कूटी जो उसने क्राइम करने के दूसरे दिन अपने जीजा के नाम पे फाइनस की वो खरी जीजा के नाम पे फाइनस इसले की क्योंकि इस कूटी को आसाने से मास्क किया जा सकी कि ये रूट के पैसे की नहीं और कुछ कैश वो अन लोगों उससे रिकावर किया न्यूस्विंग के रिए जंशेतपूर से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट यू इसरग रिए की रिए लिए प्रविश्वा कर दो अबूद है नहीं झाला कोई लेकावर फोट लिए रविटाट लिए इस ब्सक्राइब को आपसे बीज़िंगा इस विल नहीं रिए्ट अविंगान इस रिए थाइन से रिए विए नहीं एको तो इसे पूमें उने the browser and I think on this spot while time is actually leading the you know on this this coding platform it is definitely a very good platform and one should implementin every school